हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि सभी लोग मस्त होंगे। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं बीएससी फर्स्ट ईयर का Newtonian Mechanics, और Newtonian Mechanics का हमारा पहला चैप्टर चल रहा है। हम अपने पहले चैप्टर में ऑलरेडी चार पांच वीडियो हमने अपलोड कर दिया है, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलें, लिंक उसका गिवन है, आप उन वीडियोस को देखें, बहुत ही बेहतरीन समझ में आएगा आपको। अभी आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा, सबसे पहला तो Work-Energy theorem, दूसरा है work in stretching a spring, और तीसरा है पावर। ठीक है, इन तीनों टॉपिक पे आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं, तो आप हमारे साथ बने रहें। तो आइए देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं अपना पहला टॉपिक। पहला टॉपिक है हमारा Work-Energy theorem। ठीक है ना, Work-Energy theorem। देखो Work-Energy theorem क्या कहता है, work done will be always equal to the energy consumed. ठीक है ना, work done will be always equal to the energy consumed, यानी कि उतना ही Work done होगा जितना कि एनर्जी कंज्यूम्ड होगा। बात समझ में आ रहा ना, जितनी एनर्जी कंज्यूम्ड होती है उतना ही Work done होगा। एक और बात बताएं आपको कि यहाँ पर जो Work-Energy theorem है, इस theorem में हमें प्रूव करना है कि work done will be always equal to the change in kinetic energy, यानी कि किसी काइनेटिक एनर्जी में, किसी बॉडी के काइनेटिक एनर्जी में जितनी चेंजिंग आएगी उसमें उतना ही Work done होगा। जैसे सपोज करते हैं, let us consider a body, let us consider a body having mass m one. हमने यहाँ पे एक बॉडी कंसीडर कर लिया, इस बॉडी का मास है एम वन, ठीक है, या चलो इसका मास हमने सपोज कर लिया एम मास का बॉडी है, और यह बॉडी मूव कर रहा है यू वेलोसिटी से। ठीक है, इस बॉडी का मास एम है और ये वेलोसिटी, वेलोसिटी यू से मूव कर रहा है आगे की तरफ। किसी डिस्प्लेसमेंट के बाद, सपोज कर लो कि यस डिस्प्लेसमेंट के बाद इस बॉडी का जो वेलोसिटी है, इस बॉडी का वेलोसिटी v हो जा रहा है। ठीक है, हम देख रहे हैं एक बॉडी है, इस बॉडी का मास m है जो कि u वेलोसिटी से आगे की तरफ मूव कर रहा है, और यस डिस्प्लेसमेंट करने के बाद में इस बॉडी की वेलोसिटी v हो जा रही है। ठीक है, मतलब यहाँ पे कुछ ना कुछ एक्सेलरेशन भी होगा। जाहिर सी बात है कि यदि वेलोसिटी चेंज होगी तो वहाँ पर एक्सेलरेशन होगा, चाहे वेलोसिटी डिक्रीज हो या फिर वेलोसिटी इंक्रीज हो, दोनों ही कंडीशन में कह सकते हो कि एक्सेलरेशन होगा। फर्क सिर्फ इतना है कि जब बॉडी का स्पीड बढ़ेगा तो वहाँ पर पॉजिटिव एक्सेलरेशन होगा, और यदि बॉडी का स्पीड घटेगा यानी कि वेलोसिटी घटेगा तो वहाँ पर, अ, नेगेटिव एक्सेलरेशन होगा। मतलब यहाँ पे एक्सेलरेशन है। ओके, हमें प्रूव क्या करना है, हमें प्रूव करना है कि Work done जो होगा वो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर होता है, यानी काइनेटिक एनर्जी में जितनी चेंजिंग आएगी उतना ही वर्क होगा। ठीक है, तो आइए देखते हैं, यहाँ पे डिराइव करते हैं इस इक्वेशन को।
As we know that, as we know that, या आप ऐसे कह सकते हैं कि according to third equation of motion, ठीक है ना, लिख सकते हो क्या, according to third equation of motion, या कह दिया as we know that v square is equal to U square plus two A S. सभी ने इस फार्मूले को पढ़ा होगा, क्लास इलेवेंथ में जब रहे होगे तो इस फार्मूले को पढ़े होगे। इस फार्मूले को हम बोलते हैं third equation of motion. Here यहाँ पर देखिएगा जो v है वो फाइनल वेलोसिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है, u किसको, इनिशियल वेलोसिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है, a एक्सेलरेशन हो गया और s क्या है, डिस्प्लेसमेंट। ओके, तो देखते हैं यहाँ पे काम करो, u को दूसरे साइड में लेके आ जाओ तो मिलेगा आपको v square minus u square is equal to two A S. Okay, v square minus u square is equal to two A S हो गया। बहुत बढ़िया। अब देखिए क्या करना है, इसमें दोनों साइड m बाई टू से मल्टीप्लाई कर लो। किससे मल्टीप्लाई करना है, m बाई टू से, ठीक है। दोनों साइड किससे मल्टीप्लाई करना बच्चों, m बाई टू से। अच्छा कहोगे सर m बाई टू से क्यों मल्टीप्लाई करना, क्योंकि हम जानते हैं काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है ना। अगर वेलोसिटी v है तो यहाँ पर होगा हाफ एम वी स्क्वायर, अगर वेलोसिटी u है तो हो जाएगा हाफ एम यू स्क्वायर, ठीक है ना। तो सिंपली हम देख रहे हैं कि इस फार्मूले में हाफ एम होना जरूरी है, जबकि यहाँ पे हाफ एम दिखाई नहीं दे रहा है, इसलिए हमने क्या किया, m बाई टू से इधर भी मल्टीप्लाई कर लेते हैं और m बाई टू से दूसरे साइड में भी मल्टीप्लाई कर लेंगे, मीन्स यहाँ पे वैल्यू में कोई भी चेंजिंग नहीं होने वाली है। तो आइए देखते हैं, यहाँ पे मिल जाएगा m v square by two minus m u square by two is equals to, ठीक है, यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको on multiplying, on multiplying by m by two in above equation, above equation, यानी ऊपर वाले इक्वेशन में हम क्या कर रहे हैं, m बाई टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं दोनों साइड में। तो देखिएगा यहाँ पे जब मल्टीप्लाई करोगे टू एम बाई टू, चाहे इस टू को इधर ही रहने देते हैं, चलो एम बाई टू से मल्टीप्लाई किया टू ए एस में, यहाँ पे टू से टू हो गया कैंसिल, और हमें दिखाई देगा कि ये हाफ एम वी स्क्वायर, ये क्या है बच्चों, फाइनल काइनेटिक एनर्जी है। क्या है, फाइनल काइनेटिक एनर्जी। कहोगे सर कैसे, देखिए जरा इस पॉइंट ए पर देखो, अगर हम काइनेटिक एनर्जी निकालते हैं तो हाफ एम, और यहाँ पे वेलोसिटी कितनी है यू, तो हाफ एम यू का स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पर काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, हाफ एम वी का स्क्वायर, यानी यहाँ पे मिल गया हाफ एम वी स्क्वायर। ओके, तो हम देख रहे हैं कि ये है हमारी final kinetic energy and this is our initial kinetic energy, यानी कि यहाँ पे मिल जाएगा final kinetic energy minus initial kinetic energy Is equals to mass into acceleration क्या होता है बच्चों, फोर्स, ठीक है। फोर्स बराबर क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। तो यहाँ पे लिख लेते हैं एफ डॉट एस, यहाँ पे लिखोगे since F is equals to mass into acceleration, okay. और फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट क्या कहलाता है, Work done कहलाता है। फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट क्या हो गया, Work done. और कहोगे सर यहाँ पे एफ एस कॉस थीटा होना चाहिए, तो देख लो यहाँ पे जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है वो अलोंग हॉरिजॉन्टल लाइन हो रहा है, और जब हॉरिजॉन्टल लाइन के अलोंग डिस्प्लेसमेंट होगा तो यहाँ पर एंगल जीरो हो रहा है। जरा देखिएगा ध्यान से, जिस जिधर फोर्स लगाया जा रहा है उधर ही बॉडी मूव कर रही है, तो कॉस जीरो का वैल्यू वन होगा, इसलिए यहाँ पर लिखने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अब देखना final kinetic energy minus initial kinetic energy, मतलब इसको हम बोलेंगे चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, ठीक है। और आप जानते हैं force into displacement Work done कहलाता है, यानी कि यहाँ पे मिल गया work done. Therefore work done will be always equal to the change in kinetic energy. और यह थियरम बिल्कुल ही सही है, हमने इस थियरम को मैथमेटिकली भी यहाँ पे प्रूव कर लिया। हमने अभी जस्ट आपको बताया था कि जो बॉडी मूव कर रही होगी, इस बॉडी के काइनेटिक एनर्जी में जितनी चेंजिंग आएगी उतना ही इसमें Work done होगा, और इस चीज़ को हमने यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन तरीके से प्रूव कर लिया है, ठीक है। तो देर ना करते हुए इसे नोट कर लो, वीडियो को पॉज करो, मैं हट गया हूँ, वीडियो को पॉज करके इसे नोट कर लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं, इसको इरेज करते हैं, उसके बाद बढ़ते हैं हम अपने अगले टॉपिक की ओर, ठीक है। सो गाइस देखते हैं यहाँ पे हमारा अगला टॉपिक है वर्क इन स्ट्रेचिंग स्प्रिंग, ठीक है। सबसे पहले समझ लो कि स्प्रिंग का कैरेक्टर क्या होता है, स्प्रिंग किस नेचर का बिहेवियर शो करता है, हम इसके बारे में बताते हैं आपको। जनरली आपने देखा होगा कि जो स्प्रिंग होता है वो स्ट्रेचेबल नेचर का होता है, ठीक है ना। कैसा होता है, स्ट्रेचेबल नेचर का होता है, या रबर बैंड होता है जैसे, वो स्ट्रेचेबल नेचर का होता है। अगर मैं स्प्रिंग को लेकर कैसे स्ट्रेच करता हूँ तो फिर अपने पहले वाले शेप को रिगेन कर लेता है, ठीक है, इलास्टिक बिहेवियर शो करता है। और अगर मैं स्प्रिंग को ऐसे दबाता हूँ तो भी जैसे ही मैं वहाँ से अपना कंप्रेशन या कह सकता हूँ अपना अप्लाइड फोर्स यदि मैं रिमूव करूँगा तो स्प्रिंग अपने फिर पहले वाले शेप में वापस आ जाता है। यानी कि आपने देखा कि जो स्प्रिंग है वो ज़रूर कोई ना कोई फोर्स लगा रहा है और वह फोर्स हमारे द्वारा लगाए गए फोर्स का अपोज करता है, ठीक है। और उस फोर्स को हम बोलते हैं स्प्रिंग फोर्स, ठीक है। जनरली समझ लो कि स्प्रिंग फोर्स किन किन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। सबसे मेन बात मैं आपको बताना चाहूँगा ओनली वन फैक्टर, हालांकि आप क्लास इलेवेंथ में इसको बड़े ही डिटेल में पढ़े होंगे कि स्प्रिंग फोर्स क्या होता है, और आपने यह भी फार्मूला पढ़ा होगा कि स्प्रिंग फोर्स बराबर होता है माइनस के एक्स, ठीक है। इस फार्मूले को आपने पढ़ा होगा कि स्प्रिंग फोर्स बराबर होता है माइनस के एक्स, और ये फार्मूला कहाँ से आया था, आपने सुना होगा कि जो स्प्रिंग फोर्स होता है वो इस पोजीशन के, या ऐसे कह सकते हो चेंज इन पोजीशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होने का मतलब क्या है कि हम जितना ज़्यादा डिस्प्लेसमेंट करेंगे या जितना ज़्यादा पोजीशन में चेंजिंग करेंगे, स्प्रिंग भी उतना ही ज़्यादा फोर्स लगाएगा। अब ज़रा सोचो कि मैं स्प्रिंग को हल्का सा दबाता हूँ, हल्का सा, अगर स्प्रिंग को थोड़ा सा दबाऊंगा तो स्प्रिंग थोड़ा ही दूर जाएगा, ठीक है। अगर मैं इस दीवार पर या यहाँ पे जो हमारा बोर्ड है यहाँ पर मैं स्प्रिंग को लेके ऐसे हल्का सा पुश करता हूँ, हल्का सा दबाता हूँ, तो जैसे ही मैं अप्लाइड फोर्स को रिमूव करूँगा तो स्प्रिंग हमारे द्वारा लगाए गए फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, और जब हमारे द्वारा लगाए गए फोर्स के अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा तो कितना दूर जाएगा, बहुत ज़्यादा दूर नहीं जाएगा, क्योंकि हमने फोर्स थोड़ा सा लगाया था और ये अपने शेप को रिगेन करना चाहता है, इसलिए थोड़ा दूर जाके गिर जाएगा। ओके, दूसरी बात, अगर मैं खूब ज़्यादा तेज़ से स्प्रिंग फोर्स लगाया हूँ और जैसे ही मैंने अपने हैंड को रिमूव किया, यानी कि अपने द्वारा लगाए गए फोर्स को रिमूव किया, तो हम देखेंगे कि वो स्प्रिंग थोड़ा दूर जाके गिरेगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि उस कंडीशन में स्प्रिंग ने ज़्यादा फोर्स लगाया था, यानी कि जब हमने इसके पोजीशन में ज़्यादा चेंजिंग करी है तो स्प्रिंग ने ज़्यादा फोर्स लगाया, और अगर हम इसके पोजीशन में कम चेंजिंग कर रहे हैं तो स्प्रिंग कम फोर्स लगा रहा है। मीन्स हम कह सकते हैं कि जो स्प्रिंग फोर्स है वो डिस्प्लेसमेंट के या कह सकते हो चेंज इन पोजीशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, और जैसे ही प्रोपोर्शनलिटी रिमूव होती है यहाँ पे एक कांस्टेंट टर्म आ जाता है माइनस के, और माइनस क्या शो करता है, अपोजिट डायरेक्शन को। कहोगे सर ये किस चीज़ का अपोजिट डायरेक्शन है? ये रीस्टोरिंग फोर्स है बेटा, ठीक है ना। ये कौन सा फोर्स है? रीस्टोरिंग फोर्स। हम जानते हैं कि दो तरह का फोर्स होगा, एक तो हमारे द्वारा लगाया गया फोर्स होगा और एक होगा रीस्टोरिंग फोर्स। हम इधर की तरफ फोर्स लगा रहे हैं और रीस्टोरिंग फोर्स इधर की तरफ लग रहा है। बात समझ में आ रहा है? हम इधर की तरफ फोर्स लगा रहे हैं और रीस्टोरिंग फोर्स इधर की तरफ लग रहा है। तो सिंपली आप कह सकते हो कि जो रीस्टोरिंग फोर्स होगा वो अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, इस वजह से इसका साइन कैसा होगा, नेगेटिव होगा, ठीक है ना। अब देखो हमें यहाँ पर निकालना है Work done. हम क्या करते हैं, यहाँ पर इस बॉडी को ऐसे हम एक स्प्रिंग से बंधा हुआ एक बॉडी है जिसका मास यम है, इस बॉडी को मैं ऐसे स्ट्रेच करता हूँ, और जैसे ही मैं इस बॉडी को स्ट्रेच करूँगा और स्ट्रेच करके मैं इसको छोड़ूंगा तो ये बॉडी फिर पहले के पोजीशन में जाएगा, ठीक है ना। तो फिर पहले के पोजीशन में जाएगा। आप जरा सोचो कि हमने किधर फोर्स लगाया है, हमने इस डायरेक्शन में फोर्स लगाया था, हमने इधर फोर्स लगाया था, यानी कि माइनस के एक्स जो फोर्स था किधर लगाया था, हमने इधर लगाया था, और बॉडी जा किधर रही है, इसके अपोजिट में, समझ गए ना। हमने फोर्स इधर लगाया और बॉडी किधर जा रही है, हमारे रिमूव करने के बाद, हम, हमने जब फोर्स को रिमूव कर दिया उसके बाद बॉडी जा किधर रही है, इसके अपोजिट में। मीन्स यह हुआ कि जो स्प्रिंग फोर्स लगा, स्प्रिंग फोर्स यानी कि जो रीस्टोरिंग फोर्स लगा वो इस फोर्स के जस्ट अपोजिट होगा, और जस्ट अपोजिट होगा तो कह सकते हो कि यहाँ पे F is equals to K X, यानी कि यह जो फोर्स है यह फोर्स वर्क करा रहा है, ठीक है ना। अगर हमें यहीं पे पोटेंशियल एनर्जी फाइंड करना होता तो नेगेटिव साइन को लेकर के चलते। खैर हमें Work done निकालना है तो देखिएगा Work done हम कैसे फाइंड करते हैं यहाँ पे। तो कंसीडर कर लो, कंसीडर कर लो कि यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट मान लो यक्स हुआ है, यक्स डिस्प्लेसमेंट हुआ है, लेकिन हमें फाइंड करना है कि टोटल वर्क डन कितना होगा। टोटल वर्क डन फाइंड करने के लिए हम यहाँ पे एक छोटा सा एलिमेंट्री डिस्प्लेसमेंट लेते हैं डी एक्स, ठीक है, एक छोटा सा एलिमेंट्री डिस्प्लेसमेंट क्या ले लिया, डी एक्स ले लिया। और इस डी एक्स पे वर्क डन को फाइंड करेंगे तो वर्क डन भी बहुत कम होगा। आप जरा सोचो कि जब हमारे पास समय बहुत कम होगा तो हम डिस्प्लेसमेंट बहुत कम कर पाएंगे, अगर डिस्प्लेसमेंट कम करेंगे तो वर्क डन कम होगा। बात समझ में आ रहा है? यानी कि कह सकते हो the work done by a body, the work done, work done by a body, by a body at an instant, at an instant time dt, okay, at an instant time dt कितना हो जाएगा, जरा ध्यान से देखते हैं। तो यहाँ पे वर्क डन बहुत कम होगा, dw work done होगा, क्योंकि हमारे पास समय बहुत कम है, और जब समय बहुत कम होगा तो हम बहुत कम दूर जा पाएंगे, और हम जब बहुत कम दूर जाएंगे तो बहुत कम वर्क होगा। तो यहाँ पे हमने लिखा क्या, dw is equals to F into D X, okay ना, एफ इंटू डी एक्स। और यहाँ पे आप जानते हैं कि यहाँ पे कौन सा फोर्स वर्क कर रहा है, स्प्रिंग फोर्स। हमने बताया आपको कि जनरली यहाँ पे माइनस के एक्स हमने लगाया था, जो हमने फोर्स लगाया था वो फोर्स क्या था, माइनस के एक्स था, और हमारे द्वारा लगाए गए फोर्स के अपोजिट में वर्क डन हुआ, मतलब कि जो रिस्टोरिंग फोर्स है वो अप्लाइड फोर्स के अपोजिट में है। तो यहाँ पर क्या लिख सकते हो, के एक्स इंटू डी एक्स, ठीक है ना, के एक्स इंटू डी एक्स हो गया। अब देखिएगा यहाँ पे हम क्या करेंगे, दोनों साइड को इंटीग्रेट कर देते हैं। On integrating both side we get, on integrating both side, on integrating, integrating both side we get, देखिएगा क्या मिल जाएगा हमें, वी गेट इधर, अच्छा कहाँ से कहाँ तक हमें इंटीग्रेट करना है भी लिखते हैं। On integrating both side from, from x is equals to x initial से लेके एक्स फाइनल तक, यानी कि यह पोजीशन हमारा इनिशियल पोजीशन है और यह पोजीशन क्या है, फाइनल पोजीशन है, मतलब थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट हो गया तो यह फाइनल पोजीशन हो गया। तो यक्स को कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट करना है, यक्स इनिशियल से यक्स फाइनल तक। तो आइए देखते हैं, डी डब्ल्यू को जब इंटीग्रेट करें तो क्या मिल गया, वर्क डन मिल गया, दोनों साइड को इंटीग्रेट कर रहा है, चाहे, आ, चलो ठीक है, इंटीग्रल का साइन इधर लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। और इधर इंटीग्रेट करते हैं कहाँ से कहाँ तक, के x into d x, limit कहाँ से कहाँ तक है, यक्स इनिशियल से लेके यक्स फाइनल तक, ओके। अब देखना तो वर्क डन इज इक्वल्स टू मिल जाएगा के हमारा कांस्टेंट है जो कि बाहर निकल जाएगा, और यक्स इंटू डी एक्स का जो इंटीग्रल होगा वो हो जाएगा x square by two, okay. और लिमिट कहाँ से कहाँ तक है, यक्स इनिशियल से लेके यक्स फाइनल तक, तो हमें मिल जाएगा work done is equals to K in bracket, यहाँ पे यक्स के जगह पे हो जाएगा यक्स फाइनल का square by two minus x initial का स्क्वायर बाई टू, ठीक है ना। हमने क्या किया, एक बार यक्स के जगह पे फाइनल वैल्यू रख लिया, माइनस फिर यक्स के जगह पे इनिशियल वैल्यू रख लिया है, तो हमें मिल जाएगा work done is equals to minus K x का फाइनल का स्क्वायर बाई टू ठीक है, माइनस के यक्स इनिशियल का स्क्वायर बाई टू, और यहाँ पे आपको क्या मिल गया, टोटल Work Done मिल गया। ये क्या है, ये है हमारा चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी। एक और बात बताएं आपको, यदि आपको पोटेंशियल एनर्जी फाइंड करना होता, हम जानते हैं कि जो Work Done होता है, Work Done change in potential के अपोजिट में होता है, यानी कि माइनस साइन पे होता है। तो इस कंडीशन में कह सकते हो कि अगर चेंज इन पोटेंशियल निकालना होता तो यही चीज़ ऐसे आता, के एक्स इनिशियल का square upon two minus K X final का स्क्वायर अपॉन टू, ठीक है। तो लगभग आपको समझ में आ गया होगा कि ये Work Done हम कैसे फाइंड करते हैं, यानी कि जब भी कोई स्प्रिंग फोर्स लगाती है या हम किसी स्प्रिंग पे फोर्स लगाते हैं और उस बॉडी में डिस्प्लेसमेंट आ जाए तो हम Work Done को कैसे फाइंड करेंगे, ये लगभग आपको क्लियर हो गया होगा। तो गाइस मैं हट जाता हूँ, आप इसका एक नोट्स बना लें, ठीक है, एक प्रॉपर नोट्स हमारे साथ साथ बनाते रहो, क्योंकि मैं एकदम सीक्वेंस वाइज आपके लिए वीडियो लेकर के आ रहा हूँ। जो भी लेक्चर्स हमारे आ रहे हैं एकदम टॉपिक वाइज आ रहे हैं, तो आपको लीव करने की ज़रूरत नहीं है, एकदम हमारे साथ बने रहें आप। और मैं निरंतर प्रयास करता रहूँगा कि आपका कोर्स कंप्लीट हो जाए और जितना भी अच्छा कंटेंट हो सके मेरे से मैं आपके लिए लेकर के आता रहूँगा। लेकिन आपका सपोर्ट भी चाहिए यार, क्योंकि मैं आपको अगर सपोर्ट करता हूँ यार, फिजिक्स के स्टूडेंट हो तुम लोग, न्यूटन के लॉ को जानते ही होगे, न्यूटन का थर्ड लॉ क्या कहता है, each and every action have equal and opposite reaction. अगर मैं आपके लिए एक इफोर्ट लगाता हूँ तो आपका भी इफोर्ट लगाना बनता है यार, ठीक है। और अगर तुम इफोर्ट नहीं लगा रहे हो, मीन्स यह हुआ कि आप फिजिक्स के स्टूडेंट नहीं हैं। तो इफोर्ट लगाने का मतलब आप समझ गए होंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, ठीक है, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, ताकि जैसे ही मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं वो आप तक पहुंच जाए। और हमारे हौसला को बढ़ाने के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करें, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी करें। तो इसको नोट करो जल्दी से, फिर मैं पावर पे चलता हूँ अपने अगले टॉपिक की ओर। तो आइए देखते हैं, हमारा अगला टॉपिक है पावर, ठीक है। पावर क्या होता है सभी जानते हैं कि the rate of doing work is known as power, ठीक है, the rate of doing work is known as power. आपने पढ़ा इस चीज़ को, ऑलरेडी पढ़ रखा है, क्लास नाइन्थ में पढ़ा है, क्लास, अ, इलेवेंथ में भी पढ़ा है, ठीक है। तो delta W upon delta T लिख सकते हो, या सिंपली लिख सकते हो पावर बराबर क्या होता है, Work Done upon time taken, Work Done upon time taken, इसी को हम बोलते हैं पावर, ठीक है। पावर क्या है असल बात समझ लो, ठीक है। मैंने बोला कि the rate of doing work is called power. अब जैसे सपोज कर लो कि बाहर, अ, बहुत सारा सामान रखा हुआ है, ठीक है, या बाहर सपोज कर लो कि मिट्टी गिरी हुई है, ठीक, दो बच्चे हैं, दोनों बच्चों को हमने कहा कि मिट्टी को वहाँ से उठा के घर में ला के रखना है। एक बच्चा कमज़ोर है, ठीक है, और एक बच्चा ज़्यादा ताकतवर है, मतलब बहुत ज़्यादा ताकतवर है। सपोज करो एक खली है, द ग्रेट खली, और दूसरा बच्चा बहुत ही दुबला पतला कमज़ोर सा बच्चा है। मैं दोनों को बोलता हूँ कि आपको बाहर की जो मिट्टी है उसे उठा के घर में रखनी है, और दो कमरे हैं, दोनों के सामने मिट्टी गिरी हुई है इक्वल अमाउंट में। तो आप देखेंगे कि जिस, अ, पर्सन का ताकत ज़्यादा होगा, यानी कि अगर हम खली की बात करें तो द ग्रेट खली का ताकत बहुत ज़्यादा होगा इन कंपेरिजन आप दुबला पतला स्टूडेंट, ठीक है। तो देखेंगे कि जो खली होगा वो उसको बड़ा ही जल्दी, यानी कि जो, अ, मिट्टी रखी होगी उस मिट्टी को बहुत कम समय में घर के अंदर रख देगा, क्योंकि ज़्यादा ज़्यादा उठाएगा और लाके रख देगा। अगर हम बात करें बच्चे की जो बहुत ही कमज़ोर सा है, तो वो उस मिट्टी को लाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा देगा। क्यों? क्योंकि उस बच्चे के पास ताकत कम था, शक्ति कम थी, यानी कि पावर कम था। और जब पावर कम था तो कार्य तेजी से नहीं कर पाएगा, कार्य धीमे धीमे गति, गति से करेगा, ठीक है। और जिसके पास ताकत ज़्यादा होगा वो कार्य को बहुत ही जल्दी से करता है। तो लगभग समझ गए होंगे आप कि पावर क्या होता है। पावर का मतलब होता है the rate of doing work is called power, यानी कि work done per unit time is called power, ठीक है। सपोज कर लो, सपोज कर लो कि यहाँ पर जो टाइम है, टाइम की वैल्यू बहुत ही कम है, ठीक है। यहाँ पे लिमिट लग जाए कि delta T tends to zero, यानी कि बहुत ही कम टाइम में कितना Work Done होगा। पहले ये ध्यान दो, बहुत ही कम टाइम में कितना Work Done होगा। अभी जस्ट मैंने आपको बताया है कि यदि टाइम की वैल्यू कम होगी तो डिस्प्लेसमेंट कम होगा, डिस्प्लेसमेंट कम होगा तो Work Done कम होगा। और यहाँ पे हमें निकालना है इंस्टेंटेनियस पावर को। तो देखिएगा, if, if delta T tends to zero, ठीक है ना, मतलब ये डेल्टा टी जीरो नहीं है, लगभग जीरो को अप्रोच कर रहा है, अप्रोचिंग टू जीरो है, ठीक है ना, लगभग जीरो के बराबर है। जैसे मैंने लिख लिया zero point zero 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 zero, बहुत सारा जीरो वन सेकेंड, तो इसका मतलब क्या है कि वह टाइम का वैल्यू जीरो तो नहीं है लेकिन लगभग जीरो के बराबर है, ठीक है। तो आइए देखते हैं यहाँ पे पावर इज इक्वल टू क्या मिल जाएगा, limit delta T tends to zero delta W upon delta T, ठीक है। और हम जानते हैं कि जब भी लिमिट लग जाता है, यहाँ पे डेल्टा टी का वैल्यू अगर जीरो आ जाता है तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पर D W upon D T. इसको हम डिफरेंशियल फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं, सभी लोग पढ़े हैं। अच्छा, एक चीज़ और पढ़ा होगा कि Work Done जो होता है वो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का, अ, कह सकते हो प्रोडक्ट होता है, डॉट प्रोडक्ट होता है। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, पावर इज इक्वल्स टू मिल जाएगा D upon D T एफ इंटू एस, ठीक है ना, D upon D T F into S. यहाँ पर जो लगाया गया फोर्स है वो अप्लाइड फोर्स कांस्टेंट है, ठीक है ना। अप्लाइड मान लो हमने जितना भी फोर्स लगाना था एक बार में हमने वो फोर्स लगा दिया है। हमने मान लो 10 न्यूटन का फोर्स लगाना था, 100 न्यूटन का फोर्स लगाना था, हमने 50 न्यूटन का फोर्स लगाना था, जितना फोर्स लगाना था हमने फोर्स लगा दिया है, मतलब फोर्स का वैल्यू क्या है, कांस्टेंट है। तो यहाँ पर जब फोर्स का वैल्यू कांस्टेंट होगा तो बचा कौन, डिस्प्लेसमेंट। तो हम देखते हैं कि पावर इज इक्वल्स टू मिल जाएगा F into D S upon D T, और यदि आप ध्यान से देखोगे तो आपको मिल जाएगा कि D S upon D T velocity कहलाता है। D S upon D T क्या कहलाता है, velocity. The rate of change in position is called velocity, या कह सकते हो displacement upon time is called velocity. तो यहाँ पर लिख सकते हो power is equals to F into V, ठीक है। Since V is equals to, since V is equals to D S upon D T, ठीक है ना। तो यहाँ पे हमें पावर का वैल्यू मिल गया क्या, the rate of doing work is called power, और जिसका हमने फाइनल फार्मूला डिराइव किया एफ डॉट वी, ठीक है। तो लगभग समझ गए होंगे कि पावर क्या होता है। आइए अब हम इन दोनों के एसआई यूनिट के बारे में बता देते हैं। अभी जस्ट हमने आपको एनर्जी के बारे में समझाया था या Work done के बारे में समझाया था। तो बताते हैं कि Work done का जो एसआई यूनिट होता है, अगर हम SI unit of Work done कहें, SI unit of Work done, तो ये होता है जूल, ठीक है। लेकिन इसका Work done का एसआई यूनिट फाइंड कैसे करें, हम जानते हैं एफ डॉट एस होता है, तो फोर्स का होता है न्यूटन और इसका हो जाएगा सेकेंड, तो डिस्प्लेसमेंट का, सॉरी डिस्प्लेसमेंट है तो डिस्प्लेसमेंट का हो जाएगा मीटर, तो यहाँ पे मिल जाएगा न्यूटन मीटर, ठीक है। या इसी को हम बोलते हैं जूल। अगर सपोज कर लो एक न्यूटन फोर्स लगाने पर बॉडी में वन मीटर डिस्प्लेसमेंट हो जाए, तो हम कहेंगे कि इस बॉडी पे एक जूल एनर्जी कंज्यूम हो रही है, ठीक है। अच्छा, तो यानी कि हमने देखा कि इसका एसआई यूनिट जो Work done है, Work done का एसआई यूनिट जूल होता है या फिर कह सकते हैं न्यूटन मीटर। वैसे ही अगर हम बात करें एसआई यूनिट ऑफ पावर की, एसआई यूनिट ऑफ पावर वो क्या मिल जाएगा, हम जानते हैं Work done अपॉन टाइम होता है, तो Work done का हो जाएगा जूल अपॉन टाइम का हो जाएगा सेकंड, यानी कह सकते हो जूल पर सेकंड, या इसी को हम बोलते हैं वाट, ठीक है ना, इसी को क्या बोलते हैं, वाट कहते हैं। कह सकते हो कि अगर एक जूल एनर्जी लगाने पर, सॉरी अगर सपोज कर लो एक सेकंड टाइम में एक जूल एनर्जी की खपत होती है, तो हम कह सकते हैं कि इसका पावर वन वाट होगा, ठीक है। एक चीज़ और ध्यान रखना कि जो वाट होता है, वाट बहुत ही छोटी क्वांटिटी होती है, ठीक है, बहुत छोटी, छोटा वैल्यू होता है वाट, या सेकंड कह सकते हो सेकंड भी बहुत छोटा वैल्यू होता है। तो अगर हम चाहें मेजरमेंट की बात करें, जो हमारा कमर्शियल यूज में जो आता है मेजरमेंट, तो उसमें हम, अ, पावर को, पावर को हम मेजर करते हैं किलोवाट में, जो पावर है उसको किसमें मेजर करेंगे, किलोवाट में। और जो हमारा एनर्जी है, क्योंकि एनर्जी Work done के बराबर होगा, Work done के बराबर ही एनर्जी होगा, यानी कि पावर इज इक्वल्स टू हमने लिखा था Work done अपॉन टाइम, तो इसे लिख सकते हो एनर्जी अपॉन टाइम, ठीक है। तो जो एनर्जी है एनर्जी बराबर हो जाएगा पी इंटू टी, ठीक है। और पावर का क्या होता है, किलोवाट कमर्शियल यूनिट, और टाइम का कमर्शियल यूनिट हो जाएगा आवर, क्योंकि टाइम का जो सेकंड हमने लिखा है यहाँ पे, सेकंड बहुत छोटा वैल्यू है जो कि एसआई यूनिट होता है। यहाँ पे किलोवाट आवर जो होगा वो एनर्जी का कमर्शियल यूनिट होता है, ठीक है। तो the commercial unit of energy is kilowatt hour. तो लगभग आपको आज के लेक्चर समझ में आए होंगे और बड़े, बड़े ही बेहतरीन तरीके से समझ में आए होंगे। इसमें हमने तीनों टॉपिक को बड़ा क्लियरली आपको समझा दिया है, जो कि, ए, B S C लेवल के थे, लेकिन हम उसे बहुत छोटे लेवल का जैसे भी, अ, पढ़ाया जाता है, जैसे क्लास इलेवेंथ के बच्चों को पढ़ाया जाता है, कुछ उस वे में हमने आपको समझाने का कोशिश किया है और हम अपना पूरा इफोर्ट आपके लिए लगा दिए। और इसका प्रूफ देख सकते हो, पूरा शरीर भीगा हुआ है, इतने गर्मी में आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, तो यार लाइक तो बनता है। और कोशिश करिए कि ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें और अपने दोस्तों को बताएं। और मैं फिर से एक बार बताना चाहता हूँ कि मैं अपने इस चैनल पर क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक के एकेडमिक वीडियोस को बनाता हूँ और B.Sc के हायर वीडियोस को भी मैं यहाँ पे अपलोड करता हूँ, लेक्चर्स को अपलोड करता हूँ। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बेल आइकन तो यार दबाना भूलना ही नहीं है, क्योंकि जैसे ही आप बेल आइकन दबाते हैं और मैं वीडियो को अपलोड करूँगा तो आपको लिंक मिल जाएगा, आपको ज़्यादा परेशानी उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो तब तक विदा लेते हैं, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद।